हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में swing trading के लिए चार ऐसे ऑटो सेक्टर का कंपनी लेके आए हुए हैं जिसमें जस्ट अभी ब्रेकआउट हुआ है। तो चलिए देखते हैं वो चार स्टॉक कौन-कौन से, उसमें किस तरीके का पैटर्न बना के ब्रेकआउट दिया है। तो सबसे पहला नंबर पे ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक। इस कंपनी को बहुत बड़े-बड़े ऑर्डर मिल रहे ईवी बस बनाने के लिए, जिसके वजह से ये स्टॉक न्यूज़ में है और वो न्यूज़ का इम्पैक्ट दोस्तों स्टॉक प्राइस पे भी देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं स्टॉक कितना तेज़ी से ऊपर भागे जा रहा है, मतलब भागे जा रहा है, और ये मोमेंटम कुछ दिनों तक बरकरार रहेगा, जिसके वजह से दोस्तों इसका टारगेट हिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और बहुत जल्द अपने टारगेट को हिट कर सकता है, जो कि इसका टारगेट है अठारह सौ रुपया के आसपास। और ये न्यूज़ में भी बताया जा रहा है कि टारगेट तुरंत ही हिट कर सकता है। तो दोस्तों इसका करंट प्राइस की बात करें तो चौदह सौ बावन रुपये के आसपास इसका करंट प्राइस है, टारगेट अठारह सौ के आसपास है। अगर आप एंट्री बनाना चाहते हैं तो तेरह सौ पच्चीस रुपये के आसपास इसका एसएल होगा। रिस्क रिवार्ड रेशियो को देखते हुए, एसएल को ध्यान में रखते हुए आप अपना एंट्री बना सकते हैं। दूसरे स्टॉक की ओर चलते हैं। दूसरा स्टॉक का नाम है मदरसन सुमी। दोस्तों इसमें भी यहाँ पे प्राइस को रेजिस्टेंस मिल रहा था, यहाँ पे देखिए लगातार रेजिस्टेंस के पास ही ट्रेड कर रहा था, फिर थोड़ा सा नीचे आए, रेजिस्टेंस मिला, फाइनली दोस्तों अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर चुका है। यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद वहाँ पे प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है। तो ब्रेकआउट के बाद जब कंसोलिडेट करता है ना, तो उसको समझिए कि बड़े रैली का तैयारी कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे बड़े रैली का जब तैयारी करेगा और वहाँ से बाहर निकलेगा तो तुरंत ही ऊपर जाएगा और अपने टारगेट को बहुत जल्द हिट कर सकता है, जो कि इसका टारगेट है एक सौ तीस रुपया के आसपास। स्टॉक का अभी करंट प्राइस चल रहा है एक सौ चार रुपया के आसपास। अगर यहाँ पे एंट्री बनाते हैं तो आपका एस एल एक सौ एक रुपया के आसपास होगा, जो कि आपका मात्र तीन रुपया रिस्क पे रहेगा और एक सौ तीस रुपया आप समझिए लगभग छब्बीस रुपया का रिवार्ड मिलने वाला है आपको तीन रुपया के रिस्क में डालने पर। तो ये भी रिस्क रिवार्ड रेशियो बहुत अच्छा है, आप एंट्री बना सकते एस एल को ध्यान में रखते हुए। चलते हैं गाइस अगले स्टॉक की ओर, जिस कंपनी का नाम है अशोक लेलैंड। इसमें देखिए यहाँ पे करीब 2018 के आसपास स्टॉक अपना ऑल टाइम हाई लगाया था, वहाँ से स्टॉक में गिरावट हुआ तो स्टॉक लगातार गिरते रहा गिरते रहा, फिर धीरे धीरे रिकवर हुआ। फिर से दोस्तों करीब ये सितंबर 2022 में अपना ऑल टाइम हाई को टच किया, फिर थोड़ा सा नीचे गिरा, जिसमें अपना राउंडिंग बॉटम पैटर्न को कंप्लीट किया। उसके बाद छोटा सा हैंडल बना लिया, तो आप राउंडिंग बॉटम पैटर्न बोलिए या फिर कप एंड हैंडल बोलिए। जैसे कि ये हो गया इसका कप और ये छोटा सा इसका हैंडल हो गया, कप एंड हैंडल बोल सकते।
कप एंड हैंडल पैटर्न बनाने के बाद दोस्तों फाइनली ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट के बाद तुरंत रैली नहीं पकड़ा, उसके बाद कंसोलिडेट कर रहा है। तो दोस्तों ब्रेकआउट के बाद कंसोलिडेशन उस फेज को बोला जाता है जहां पे बड़े रैली का तैयारी होता है। तो बड़े रैली के लिए तैयार हो रहा है, जैसे ही इसको आप ब्रेकआउट देगा, जैसे कि इससे बाहर निकलेगा, वैसे ही दोस्तों स्टॉक में रैली आ सकता है, बहुत तेज़ी से भाग सकता है। तो इसमें हम लोगों को एंट्री कब करना है, जैसे ही ब्रेकआउट होगा उस समय एंट्री करना है, क्योंकि कंसोलिडेशन वाले फेज में कितना दिन बिताएगा या कितना महीना बिताएगा इसका कोई भरोसा नहीं होता है। इसीलिए जब तक कंसोलिडेशन वाले फेज में है तब तक हम लोगों को कुछ नहीं करना है, सिर्फ देखना है। जैसे ही कोई कैंडल इस कंसोलिडेशन वाले फेज से ऊपर निकल के बनाता है तब हम लोग बाई साइड की ओर ट्रेड प्लान करेंगे। जो भी ब्रेकआउट वाले कैंडल होगा उसी के लो से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगा के, या फिर आप थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो एक सौ तिरसठ रुपये के आसपास एसएल है, यहाँ पे लगा के भी आप ट्रेड बना सकते हैं। प्राइस अभी करंट चल रहा है एक सौ उनासी रुपया के आसपास, इसका टारगेट थोड़ा लंबा है दो सौ पचास रुपया के आसपास है, जो कि दोस्तों हिट कर सकता है, लेकिन समय लगेगा। टारगेट लंबा है तो समय भी आपको लंबा देना पड़ेगा। चलते हैं गाइस अगले स्टॉक की ओर, जो कि सेम पैटर्न बनाया रहा है, सेम सेक्टर की कंपनी है, नाम है मारुति। दोस्तों इस भी ये भी सेम वही चीज़ बनाया है 2018 के दिसंबर में, सॉरी 2017 के दिसंबर में प्राइस अपना ऑल टाइम हाई बनाया था। फिर दोस्तों नीचे गिर के जून महीने के अठारह, दो हज़ार अठारह के जून महीने में फिर से अपना ऑल टाइम हाई को टच किया। फिर नीचे गिरना चालू हुआ, नीचे गिरते गिरते फिर से उठा और करीब नवंबर 2022 में अपना ऑल टाइम हाई को टच किया, फिर नीचे गिरा और फिर यहाँ पे कप बना लिया। तो ये बना लिया कप और ये छोटा सा उसका हैंडल बना लिया। तो कप एंड हैंडल पैटर्न को पूरे तरीके से कंप्लीट कर लिया, उसका ब्रेकआउट भी दे चुका है और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में रैली नहीं आया, स्टॉक हो गया कंसोलिडेशन फेज में। तो दोस्तों कंसोलिडेशन उस फेज को बोला जाता है जहां पे बड़े रैली का तैयारी होता है। ये बार बार आप सुन के बोर हो चुके होंगे, तो इस बात को भी समझ लीजिए कि यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है मतलब बड़े रैली के लिए तैयारी कर रहा है। तो दोस्तों जैसे ही इस फेज से बाहर निकलेगा वैसे ही इस स्टॉक में तूफानी तेजी आ सकता है। तो एंट्री कब करना है, इसका ब्रेकआउट देगा तब, क्योंकि कितना दिन तक इसमें रहेगा कोई भरोसा नहीं है। इसलिए जैसे ही कंसोलिडेशन वाले फेज से बाहर निकलेगा, इसका ब्रेकआउट देगा, तभी हम लोग एंट्री बना सकते हैं। एसएल कहाँ पे होगा, तो जो कैंडल ब्रेकआउट देगा उसी के लो से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगा लेंगे, या फिर आप थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो यहाँ पर भी एसएल लगा सकते हैं नाइन ट्रिपल सेवन पे। टारगेट की बात करें तो बहुत लंबा टारगेट तो नहीं है, पर तेरह हज़ार के आसपास है, जो कि दस हज़ार के आसपास करंट प्राइस चल रहा है। तो थर्टी परसेंट का रिटर्न दोस्तों यहाँ से निकाल के देने वाला है, लेकिन इसमें भी समय लगेगा। तो अगर आप ट्रेड लेके थोड़ा समय देना चाहते हैं, इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं, तो ही आप इसमें पैसा लगाइएगा।
वरना इसमें पैसा लगाने का कोई मतलब नहीं बन रहा है। दस दिन, पंद्रह दिन या फिर महीना दिन में भी कुछ भी रिटर्न निकाल के आपको नहीं देने वाला है। लंबा रुकना है तभी इसमें एंट्री कीजिएगा, वरना लगाने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो दोस्तों ये रहे आज के ऑटो सेक्टर के swing trading के लिए चार स्टॉक। तो आप अपने हिसाब से रिस्क रिवार्ड रेशियो को देखते हुए, इस सेल को ध्यान में रखते हुए एंट्री बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। अगर आपको एनालिसिस पसंद आ रहा है swing trading से रिलेटेड तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।